हेलो स्टूडेंट्स, मैं कक्षा 10वीं वाले विद्यार्थियों को इस वीडियो में एक नंबर वाले प्रश्नों को बताने वाला हूं। तो चलो देख लेते हैं जितने आईएमपी है। तो देखो पहला प्रश्न क्या है, पहला प्रश्न है साइलेंट स्प्रिंग पुस्तक के लेखक कौन है। तो उत्तर क्या लेना है, उत्तर यहाँ पे आपको लेना है बी लेना है, रेचल कार्सन लेना है, अगर ये एग्जाम में देखने को मिलेगा तब। रूसी क्रांति का नेता था, तो उत्तर क्या लेना है, रूसी क्रांति का नेता जो था वो लेनिन था, लेनिन लेना है। परमाणु खनिज के लिए प्रसिद्ध खनिज है, तो उत्तर क्या लेना है, यूरेनियम। यूरेनियम जो है वो परमाणु खनिज के लिए प्रसिद्ध खनिज है। अगला है द्वीपों का देश कहलाता है, तो इंडोनेशिया को लेना है, यहाँ पे क्या है, इंडोनेशिया है ना। और भारत में कहाँ महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था है, तो उत्तर क्या लेना है, उत्तर आपको लेना है पंचायती राज व्यवस्था। अगला है एल्डोसल्फाइन क्या है, तो क्या लेना है आपको, कीटनाशक, ठीक है, क्या है, कीटनाशक। एल्यूमिनियम का अयस्क क्या है, तो एल्यूमिनियम का अयस्क बॉक्साइट है। उत्तर क्या लेना है, बॉक्साइट को लेना है। चावल के उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम है, तो उत्तर आपको लेना है यहाँ पे पश्चिम बंगाल लेना है। चावल के उत्पादन में पहला जो राज्य है वो पश्चिम बंगाल है। एफ सी आई का मतलब, तो एफ सी आई का मतलब क्या होता है, तो यहाँ पे लेना है भारतीय खाद्य निगम लेना है, अगर ये प्रश्न आता है तब। अगला है सूचना का अधिकार के लिए आंदोलन की शुरुआत किस राज्य से हुआ, तो उत्तर क्या लेना है, राजस्थान लेना है, ठीक है, यहाँ पे क्या दिया है, राजस्थान, राजस्थान से हुआ लेना है। सरकार द्वारा बिजली की सुविधा प्रदान की जाती है, उत्तर क्या लेना है, उत्तर यहाँ पे सी लेना है, सार्वजनिक, सार्वजनिक हित के लिए लेना है। हरित क्रांति से फसल बढ़, आ, फसल बढ़ी, तो किसका है, गेहूं है ना, गेहूं कहाँ है, यहाँ पे है। इनमें से किसकी शुरुआत जर्मनी से हुई थी, तो उत्तर क्या लेना है, नाजीवाद लेना है। सी एफ आई का कार्य क्या होता है, खाद्यान्नों का भंडार, भंडारण एवं वितरण करना है। टेलीविजन पर देखे गए क्रिकेट मैच को कहते हैं, क्या कहते हैं, सीधा प्रसारण कहते हैं। अगला है इनमें से कौन सा जैविक संसाधन नहीं है, तो उत्तर क्या लेना है, यहाँ पे जैविक संसाधन नहीं है, मत्स्य पालन, पशु प्राणी पालन, पशु, ये चट्टान लेना है। न्यू डील की घोषणा किसने की थी, तो यहाँ पे क्या दिया है, रूजवेल्ट दिया है, रूजवेल्ट आएगा। आगे देखो, भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य कौन सा है, तो उत्तर क्या लेना है, उड़ीसा लेना है, उड़ीसा में होता है ना। छत्तीसगढ़ में सन 2012 में पारित हुआ, तो खाद्य सुरक्षा अधिनियम पारित हुआ, ये इसका उत्तर रहेगा।
हाँ, अगला है सूचना का अधिकार, सूचना अधिकार का सर्वाधिक लाभ होता है, तो उत्तर क्या लेना है? भ्रष्टाचार को रोकने के लिए लेना है, ठीक है। अब रिक्त स्थान देख लेते हैं। रिक्त स्थान में देखे देखो भविष्य में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? सूर्य रहेगा। खाली स्थान मरुस्थल राज, राजस्थान राज्य में है तो थार लेना है, थार का मरुस्थल। केंद्रीय बजट खाली स्थान में पारित किया गया तो संसद में पारित होता है। बफर स्टॉल खाली स्थान का संग्रहण खाद्यान्न लेना है। रंगीन प्रिंटिंग प्रेस का आरंभ खाली स्थान के बाद हुआ तो सन अठारह सौ सैंतीस के बाद हुआ लेना है। एक मिनट। इसके बाद है हरिके बांध खालिस्तान नहर निकाली गई, तो हरिके बांध से ना इंदिरा गांधी नहर निकाली गई, तो यहाँ पे इंदिरा गांधी आ जाएगा। खालिस्तान हमारे लेन देन को सुगम बनाने वाला माध्यम है, तो उत्तर क्या लेना है? मुद्रा लेना है। खालिस्तान कर व्यक्तिगत रूप से सीधा सरकार को दिया जाता है, तो आय कर दिया जाता है ना। इसके बाद वियतनाम के क्रांतिकारी नेता और प्रथम राष्ट्रपति थे, तो हो, यहाँ पे देखो हो ची मिन्ह लेना है। वैश्वीकरण से खालिस्तान वाद बढ़ा है तो उपभोक्ता लेना है। अगला है खालिस्तान भूमि की कमी से फसलों का उत्पादन घटेगा, तो यहाँ पे क्या लेना है? कृषि लेना है। कृषि भूमि अगर नहीं रहेगा तो फसलों का उत्पादन घट जाएगा। रूसी सम्राटों को खालिस्तान के नाम से जाना जाता है, तो यहाँ पे जार लेना है। F S S A I का पूरा नाम खालिस्तान है, food safety and standard authority of India है। और इसके बाद है उत्तरी वियतनाम की राजधानी हनोई, यहाँ पे हनोई है। भारत का सबसे बड़ा, सबसे बड़ी समाचार एजेंसी पीटीआई है। औसत आय को खालिस्तान आय भी कहा जाता है, तो क्या लेना है? प्रति व्यक्ति आय। रबी की फसल का मुख्य खाद्यान्न खालिस्तान है, तो गेहूं लेना है। सबसे ज्यादा कुपोषित होने की संभावना ये जो है गरीब वर्ग में होता है, ठीक है, जिसे हम वर्ग अगर कहें तो जीरो से कुछ पाँच आता है, लेकिन यहाँ पे गरीब लेना है। नाइजीरिया के राष्ट्रपति और प्रथम राष्ट्रपति, वही एक सेकंड, नाइजीरिया के राष्ट्रपति और प्रथम राष्ट्रपति ना, तो यहाँ पे लेना है नमादी आजीकीवे को लेना है। नियमगिरी जनजाति क्षेत्रों में खनन खालिस्तान एक्ट का उल्लंघन है तो पीसा एक्ट का उल्लंघन है लेना है, ठीक है, यहाँ पे पीसा आ जाएगा। इसके बाद देखो यहाँ पे उचित संबंध दिया हुआ है। आर्थिक मंदी का समय उन्नीस सौ उनतीस से चौंतीस तक के रहा था। मिट्टी प्रदूषण रासायनिक खाद के कारण होता है, तो रसायन मैंने लिखा है यहाँ पे, ठीक है। अगले सरकारी योजना, सरकारी योजना जैसे ये मनरेगा है ना, सरकारी योजना है। इसके बाद जीवन शैली में तीव्र प्रभाव टेलीविजन के कारण हुआ। और द्वितीय विश्व युद्ध सन उन्नीस सौ उनचालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस तक के चला। यहाँ पे है धन सुरक्षा, धन सुरक्षा जो है इसको आपको लेना है, बैंकों में होता है, ठीक है, बैंक में रखते हैं। डिजिटल क्रांति, डिजिटल क्रांति जो है वो इंटरनेट के कारण होता है। औसत आय निर्धारण, औसत आय निर्धारण जो है प्रति व्यक्ति के कारण होता है, तो प्रति व्यक्ति लेना है, यहाँ पे नहीं दिया, ठीक है, साइड में है तो वो लिख लेना। इसके बाद है औसत हो गया। फांसीवाद, फांसीवाद को आपको लेना है एकल दल का समर्थक लेना है। और एक है भारत स्वतंत्र, भारत स्वतंत्र हुआ था, कब हुआ था, उन्नीस सौ सैंतालीस में लेना है। मिट्टी प्रदूषण, मिट्टी प्रदूषण रासायनिक खाद के कारण। शीत युद्ध की समाप्ति, शीत युद्ध की समाप्ति को आपको लेना है सन उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। और किसके किसके बीच अगर लड़ा गया कहेगा तो फ्रांस नहीं, रूस और अमेरिका लेना है। बजट की विशेषता यहाँ पे लेना, आय व्यय का अनुमान लगाना। ब्याज दरों का निर्धारण, तो इसको आपको लेना है रिजर्व बैंक द्वारा लेना है। चलचित्र, चलचित्र को लुमिये बंधु में लेना है। अगला है जीवन प्रत्याश, प्रत्याशा, इसको आपको लेना है औसत आयु में लेना है। टेलीविजन, टेलीविजन को आपको लेना है जे एल बेयर्ड में लेना है। ड्यूमा, ड्यूमा जो है वो रूस की संसद है। सुभाष चंद्र बोस आजाद हिंद फौज में लेना है। उत्पादन शुल्क, वस्तु का बिक्री कर जो है ये उत्पादन शुल्क है। तो इतने सारे मैं प्रश्न आपको बता रहा हूँ, ये सारे के सारे महत्वपूर्ण है, इनकी आपको अच्छे से तैयारी कर लेना है। और आपको ये भी मैं बता देता हूँ कि एग्जाम में, एक मिनट ना, मैं कहाँ है सामाजिक विज्ञान, देखो ये सामाजिक विज्ञान का ब्लूप्रिंट है, मैं इसे थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देख लो, ये है सामाजिक विज्ञान का ब्लूप्रिंट। और एक नंबर के जितने भी प्रश्न आने थे, देखो समझ, संसाधन और विकास, विकास समझ और भूमि, इससे आने हैं, तो इन अध्यायों को देख सकते हो, तीन अध्याय मिला के है ना, तो तीन प्रश्न आएंगे। इसके बाद ये दोनों अध्याय नहीं देखना है, तीन प्रश्न कृषि और दो विश्व युद्धों के बीच रूसी समझ मान और ये मुद्रा और साख, अगर आप अपने हिसाब से देखना चाहो तो, ठीक है। और यहाँ पे देखो इसमें भी बताया तीन नंबर के ये तीन अध्याय से आएगा, इस अध्याय को नहीं पढ़ना, ये तीनों को छोड़ देना है कह रहा है यहाँ पे।
फिर यहाँ पे खाद्य सुरक्षा, यहाँ से तीन नंबर के प्रश्न आएँगे, मतलब तीन प्रश्न आएंगे एक एक नंबर के। फिर इन दोनों से दो प्रश्न आएंगे एक एक नंबर के, और इन तीनों मिला के एक प्रश्न आएगा एक अंक के। तो इस तरह से पंद्रह अंक के प्रश्न आएगा। तो मैंने अभी जो बताया वो तो मुख्य प्रश्न है ना, मतलब इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत ज्यादा प्रश्न नहीं फंसेगा, कुछ ही प्रश्न आपको एग्जाम में यहाँ से देखने को मिलेगा।